Hello, welcome back my channel Uttarakhand LT MCQ important series video. Question number first, Wordsworth was popularly known as the poet of. Correct answer is the Lake District. Wordsworth के बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। वर्ड्सवर्थ का बॉर्न हुआ था सेवन अप्रैल 1770 को कॉकरमाउथ यूनाइटेड किंगडम में, और उनकी डेथ हुई थी 23 अप्रैल 1850 में। और वर्ड्सवर्थ को हर्बिंगर ऑफ नेचर पोइट के रूप में जाना जाता है। और जो लेक डिस्ट्रिक्ट है, लेक डिस्ट्रिक्ट में जो तीन पोइट प्रसिद्ध हैं उससे जो बिलोंग करते हैं, रॉबर्ट सदे, एस्ट्री कॉलेज और Wordsworth. Question number second, the fall of the prison of Bastille that marked the beginning of the French Revolution occurred on. Whenever we talk Romantic age, then French Revolution is most important in this age. This event occurred in July 14, 1789. और जो फ्रेंच रेवोल्यूशन था इसका स्लोगन था लिबर्टी, इक्वलिटी और fraternity. Question number next, the Romantic age is also known as the. Romantic age को किस नाम से जाना जाते हैं? Correct answer is age of Wordsworth. Next question, who gave the Romantic period the title of the Renaissance of Wonder in poetry? Correct answer is Theodore Watts. Next question, after whom did Wordsworth became the poet laureate of England? Correct answer is Robert Southey. मैं आपको पोइट लॉरेट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता देता हूँ। जो फर्स्ट अनऑफिशियल पोइट लॉरेट बने थे वो बने थे आपके बेन जॉनसन 1660 में। Then first official poet laureate बने थे 1668 में जॉन ड्राइडन, और फिर उसके बाद बने थे हमारे रॉबर्ट सदे 1830 में refusal of Sir Walter Scott. और रॉबर्ट सदे के बाद बने थे हमारे वर्ड्सवर्थ 1843 में, और वर्ड्सवर्थ के आफ्टर बने थे अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन 1850।
इसमें हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है सर वाल्टर स्कॉट। जो वाल्टर स्कॉट थे, उनको वेवरली नोवेल के लिए जाना जाता है। और एस्ट्री कॉलेज एस्ट्री कॉलेज हैं हमारे सुपर नेचुरल पोइट और इनके बारे में कहा भी जाता है ये ग्रेट ड्रीमर ऑफ ड्रीम्स करके। इनको ग्रेट ड्रीमर ऑफ ड्रीम्स के रूप में भी जाना जाता है। और एस्ट्री कॉलेज ने फैंसी एंड इमेजिनेशन टर्म दिया था बायोग्राफिया लिटरेरिया में चैप्टर थर्टीन के अंतर्गत। और इन्होंने इमेजिनेशन को दो प्रकार से डिवाइड किया है, प्राइमरी एंड सेकेंडरी। प्राइमरी जो इमेजिनेशन होती है उन हर आदमी में होती है, यूनिवर्सल होता है, जबकि जो सेकेंडरी इमेजिनेशन होती है वो एडवांस होती है। इसमें पहले ऑब्जर्वेशन करते हैं, फिर इमेजिनेशन पर आते हैं, फिर वो अपनी क्रिएटिविटी दिखाता है। इसके अंतर्गत पोइट, आर्टिस्ट आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट है, man is born free but alas he is everywhere in chains, who said this. इसका करेक्ट आंसर है रूसो। रूसो कहता है कि आदमी स्वतंत्र पैदा हुआ है लेकिन सर्वत्र जंजीरों से घिरा हुआ है। तो यह रूसो का कथन है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे please like, share and subscribe my channel and मैं नेक्स्ट वीडियो जल्द लेके आऊँगा। Thank you.